Hello students, welcome to my channel, it's school time, so कैसे आप सब, जरूर अच्छे तरह से चल रहा है आप सब का study, तो चलिए देरेना करते हुए, शुरू करते है आज का वीडियो, जो की है LCM and HCF का part 4, और ये last part है of this series, okay, तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो, और आप लोग आज का वीडियो भी first तक जरूर देखे, skip मत किजिए, अगर skip करेंगे, तो समझ में नहीं आएगा, और आज का वीडियो factor 3 के उपर है, जो की HCF का एक most important part होता है, ठीके, तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो, तो देखे, question 1 में क्या दिया हुआ है, find the HCF of 240 and 924 by using factor 3, ठीके, तो देखे, कैसे निकलते हैं, तो 240 पहले लिखिए और इसको आप लोग तोरने की कोशिश कीजिए, तो देखे, किस से जाता ही है, हम लोग 2 से इसको divide कर सकते है, 2 into 120 होगा, फिर से देखे, 120 को हम लोग इसको तोर सकते है, 2 into 60 से ये divide हो जाएगा, next 60 को हम लोग divide कर सकते है, 2 से 2 into 30 हो 3 से, तो क्या होगा, 5 होगा, तो ये हो गया हम लोग का 240 का prime factor, तो ये से हो गया prime factor of 240, अभी देखे, 924 का prime factors क्या-क्या होता है, तो देखे, 2 से हम लोग इसको divide कर सकते है, 462, 2 से divide कर सकते है, 231, इसको हम लोग 3 से divide कर सकते है, 77, and इसको 7 से divide कर सकते है, 7 into 11, तो ये हो गया ह आइ मैं इस को प्राम इमने और रिख्यवर कि आपक्परो से, दिखें। तो आभी देखिए इसको देख़ने चलें में 3 की जैसे लागता है इसलिए हम लोग इसको फेक्टर 3 बोलते हैं तो आभी दिखें इन लोग का एक साफ में लिख दिजिए जो जो prime factors निकला है इन सब का, okay, तो 240 का दीखे कितना निकला है, 2 x 2 x 2 x 2, 3 x 5, यानि कि इन जो site का, ये सब site का जो prime numbers है, ये सब को आप लोग लिख दीजी, ये सब नहीं होगा, ये सब होता है composite number, okay, तो 924 का भी same लिख ही है, दीखे, 2, 2, 3, 7 and 11, okay, या पर ये सब क्या होगा prime factors नहीं होगा, क्योंकि ये सब composite number होता है, okay, तो अभी सबी का common दीखे कितना होगा, 2, 2, 3, तो 2 x 2, 2, 3 कितना होगा, 12 हो जाएगा, तो ये हो गया हम लोग का HCF of कितना, 240 and 924 का, तो आप लोग दीख लिजी एक बार, फिर से इसको, और अच्छे तरह से कर दीजी इसको practice ए in the ratio of 3 is to 4 is to 5 and their LCM is 2400, their HCF is what, तो देखे, या पर 3 numbers दिया है और उनका ratio दिया, numbers नहीं दिया, ratio दिया, 3, 4 and 5, तो अभी दिखे हम लोग ने इन ratio को number में convert कर देंगे, कैसे, x के साथ इसको लिखे, क्या होगा, 3x, 4x and 5x, तो अभी दिखे, LCM दिया है na question में, तो अभी LCM का म हम लोग ने किया मालूम है, देखे, common into uncommon, इसका मतलब किया होगा, LCM होगा, तो देखे, common and uncommon का मतलब किया, सब जो number है, इनको हम लोग multiple कर देंगे, क्या होगा, 3, 4, 12, 12, 5, 60, तो यह 60 होगया हम लोग का, 60x होगया हम लोग का LCM, तो अभी दिखे, this 60x is equal to क्या होगा, 2400 यानि 60x is equal to 2400, तो लिख दिजे आपर, देखे, मैंने लिखा है, according to question, 60x is equal to 2400, तो अभी x is equal to क्या होगा, 40 होगा, यह होगया, आम लोगा, cancellation करने के बाद answer, तो अभी दिखे, the numbers होगा, 3x, पहला था 3x, तो 3x के जगा पे 40 लिख दिजे, क्या होगा, 120, 4x था x के जगा प होगा, तो इसका answer क्या होगा, 200 होगा, तो यह हो गया हम लोग का 3 numbers, तो अभी इन 3 numbers का HCF निकालना है, question के मुताविक, तो मैंने देखे क्या क्या है, या पे I used factor 3, मैंने या पे factor 3 ही use क्या है, बट आप लोग इसको prime factorization में भी कर सकते, कोई problem नहीं होगा, तो देखे, क्या ह मैंने इसको prime factor में नहीं किया, या पे मैंने factor 3 अप्लाई किया, तो सेम उस तरह से कीजिए 120 को तोर दीजिए, 2 x 60, 60 को तोर दीजिए, 2 x 30, 30 को तोर दीए, 2 x 15, 15 को होगा 3 x 5, okay, 160 को तोर दीजिए, 2 x 6, 2 x 80, 80 को convert कीजिए, 2 x 40, 40 को होगा 2 x 20, 20, 2 x 10, 10, 2 x 5, okay, तो यह होग तभी सेम कीजिए, 2 x 100, 2 x 50, हो गया 100, 2 x 25, हो गया 50, 5 x 5 हो गया 25, ठीके, यह जो सब नंबर है, सब प्राइम नंबर से, यह सब हम लोग का प्राइम नंबर से, निकालता है, अमेशा, okay, तो अब सब को लिख दीजिए, जितना जितना प्राइम नंबर से निकलाए, सभी को यहाँ पे put done कर दीजे, करने के बाद देखे, यहाँ पे हम लोग का common numbers भी निकलेगा, common क्या क्या, देखे, 2, 2, 2 और एक 5 निकल जाएगा, तो देखे, कितना होगा, 2 x 2 x 2 x 5, यानि 40 होगा इसका xdf, तो यह था आजका question, और यह most important था, फेक्टोर 3 के उपर था, हमेशा यह work में आता है, काम में आता है, हम लोग को करना ही जाए, और statistics का तो यह most important part होटा है, ठीके, maths का भी तो होता ही है, ठीके, class 8 और 10 के लिए most important होता है यह series, ठीके, तो आप लोग दीखिये, most important था, इसलिए मैंने करा दिया, last part में आप सब के लिए, और बाकी जो parts था, वो सब भी आप लोग देख लेना अच्छे तरह से, क्योंकि उनमें भी most important question ही मैंने add किया है, maximum question जो exam में आया है, उन सब का ही question था, ठीके, तो आशा करतू, आप सब को अच्छा लगेगा, आज का भी वीडियो, और अगर अच्छा लगे, तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, and share कीजिए अपने friends के साथ, ठीके, और किस student के साथ, and subscribe कीजिए मेरे channel को, जो की है school time, ठीके, तो आशा करतू, आप सब की को अच्छा लगा है, and एसे ही मुझे motivation देते रही है, and मेरे साथ बने रही है, okay, so thank you for watching, keep in touch.